नमस्कार आप देख रहे हैं क्यापिटल टीवी और मैं हूँ आपके साथ पारुल्त रुपाथी मंगलवार को लोकसबा में खूब हंगामा हुआ नेता प्रतिपक्ष राहूल गांधी और अनुराक ठाकूर के बीच खूब वाद विवाद हुआ अब बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रों ने राहूल गांधी को लेकर बहुत बड़ा खुलासा किया है इस खुलासे को सुन कर चौक जाएंगे आप चले क्या है वाद विवाद और संबित पात्रों ने क्या किया है खुलासा ये सब कुछ विस्तार से जानते हैं गांधी पर जम कर हमला बोला भाशन के दौरान ठाकोर ने रहुल गांधी का नाम लिए बिना उनकी खटिया खड़ी करती उन्होंने कहा कि जिसके जाती का नहीं पता वो जाती जनगर्णा की बात करता है जिसके बात से विपक्षी दलों के नेता उनका कड़ा विरोत कर रहे हाला कि बीजेपी के कई बड़े नेताओं की ओर से अनुराक ठाकोर को समर्थन मिल रहा है अब इस पूरे मामले पर संबित पात्रा ने रहुल गांधी को लेकर बड़ा खुलासा किया है और पूरा किस्सा बताया है लोग सब हमें बीजेपी सांसद अनुराक ठाकोर वो न सोमनात मंदिर की यात्रा का जिकर करते हैं दावा किया कि उस समय उन्होंने अपना नाम नौन हिंदू रजिस्टर में लिखवाया था लेकिन इसके कुछ दिनों के बाद कॉंग्रस ने रहुल गांधी को जनेव धारी ब्रहमड बता दिया था उरिसा के पूरी से सांसद सं अमित पात्रा ने प्रेस कॉंफरेंस में कहा प्रवक्ता में वहां मौझूद था तुरंट फोन आया कि सोमनात मंदिर के जो रेजिस्टर होते हैं एक हिंदू वाला रेजिस्टर होता है और एक नौन हिंदू रेजिस्टर होता है राहुल गांधी जी ने अपना नाम नौन हिंदू रेजिस्टर में लिखवाया था य पहुल गांधी जी ने अपना नाम लिखा है तुरंथम ने प्रेस कॉन्फरेंस किया और उसके कुछ दिनों बाद सुर्जेवाला जी ने प्रेस कॉन्फरेंस किया कि ये जनेव धारी ब्रामण है वाह हां सर्ट के उपर जनेव पहना कोट के उपर सर्ट के उपर नहीं कोट क गोट के ऊपर जने उपहल लिया। नौन हिंदू रेजिस्टर से जब मन किया तो कोट के ऊपर जने उपहल लिया। वाह। ये तो बहुत बड़ी बात है, समझाया जाए पात्रा ने कहा कि सभा में कुछ तस्वीरों को दिखाने पर भी संबित पात्रा ने राहुल गांदी पर हमला बोला, संबित पात्रा ने कहा कि सदन में वो इस बार भी तस्वीर लेकर आये थे, सदन के कुछ नियम और काइदे होते हैं, चाहे प्रधार मंत्री हों या फिर एलोपी, सभी के लिए नियम के तहट काम करना अनिवार है, सदन में किसी तस्वीर को नहीं दिखा सकते हैं, बार बार कहने के बाद भी राहुल गांदी फोटो दिखाते हैं, राहुल गांदी अपने आपको नियमों से उपर मानते हैं और पीठा सीन अध्यक्ष का बार बार अपमान करते हैं, सदन में राहुल ऐसे बैठते हैं जैसे अपने घर के सोफा सेट पर बैठ कर टीवी देख रहे हैं, ये तुम्हारे परिवार का ड्रॉइंग रूम नहीं है, ये लोगतांतरिक देश का संसत है, किसी की भी ज्राती पूछ सकते हैं राहुल, लेकिन संबित पात्रों ने सवाल किया कि विपक्ष की नीता राहुल गांदी की ज्राती पूछने में क्या गलत है, जब सरकारी, अधिकारीों, न्यायधीशों और यहां तक की पत्रकारों सहित अन्य लोगों की ज्राती के बारे में पूछ सकते हैं, तो हाला कि सत्तरों दल ने स्पष्ट किया, अनुराक ठाकुर ने लोग सभामे केंद्रे बजट पर बोलते हुए गांदी की ज्राती के ब बीजेपी के राश्य प्रवक्ता सव्वित पात्रवानी कॉंग्रस पर निशानात साधा और कहा कि आश्यर जोनक है कि राहुल गांदी जो भारत में किसी की भी ज्राती पूछ सकते हैं, जब उनकी ज्राती के बारे में पूछा जाता है, तो वो बुरा मान जाते हैं हल्वा सेर्वनी में राहुल गांदी ने पूछी अधिकारी की जाती साधू होते तो जाती नहीं पूछी जाती, क्या वो ग्यानवान हैं, अगर हैं तो अपना ग्यान बताएं, और वो ना साधू है और ना ही ज्यानी है, अगर उस व्यक्ति से जाती पूछ ली गई तो सबके जाती पूछता है, तो इसमें क्या गलत है, संबित पात्रों ने ये भी सवाल उठाया है कि आप जाती जंगर्णा चाहते हैं और आप कह रहे हैं कि सदन के अंदर जाती नहीं पूछी जा सकती है तो फिर बाहर जाती कैसे पूछी जा सकती है आप लोगों ने कहा कि सदन के अंदर जाती पूछना अपमान है तो बताएं कि जातिया इसके साथ आपको बता दे कि समाज जुवादी पार्टी के प्रमुक अकलेश यादव ने अनुराग ठाकुर को खेरते हुए लोग सभा में सवाल पूछा था कि आप यानि कि अनुराग ठाकुर किसी की जुआती कैसे पूछ सकते हैं सपा सांसत के इस बयान के बाद अनुराग ठाकुर ने सोशल मीडिया हैंडेल एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया इस पोस्ट में अनुराग ठाकुर ने एक विजियो क्लिप शेयर की वहीं वीडियो की caption में उन्होंने लिखा कि जाती कैसे पूछली अखलेशी वीडियो क्लिप में एक तरफ अखलेशी आदव लोकसभा में अनुराग ठाकूर की वीडियो है जिसमें वो अनुराग ठाकूर पर निशाना साद रहे हैं वहीं वीडियो के दूसरे स्लाइड में सपा सांसत की पुरानी वीडियो है जिसमें वो एक पत्रकार से जाती उनका नाम पूछ रहे हैं इनसे ये पूछना चाहता हूं आपने जाती कैसे पूछ लिए बताइए बस आप जाती कैसे פूछ सकते हैं आप पता उपूछ कर भात कर रहा है लेकि भूज तोन पिशडरे हो कि क्या है नाम क्या तुमारा नाम बताऊ पत्तिकार करो यार पत्तिकार साथी नाम क्या इनका पूरा बताई यह तो शूद्र नहीं है ना विजियो को देख अकलिश यादफ का दोगला पंतो आपने देख लिया अभी यह देख ली चुए कि ज्राती विवाद पर पियम मोदी, कंगना रनोत और किरन रिजूजू का क्या रियाक्शन आया है बता दे कि पियम मोदी ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्सपर अनुराक ठाकूर का वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि यह भाशन मेरे युवा और उर्जावान सहीयोगी श्री अनुराक ठाकूर का है इसे आवश्य सुनना चाहिए तत्यों और हास्य का एक आदर्श मिश्रन इंडी गडबंदन की गंदी राजनीति को उजागर करता है संसदिय कार मंत्री किरन रिजिजू ने विपक्ष के रवय को गलत बताते हुए राहूल गांधी और कॉंग्रस पार्टी को निशाना पर लिया रिजिजू ने विपक्ष की आलोचना करते हुए कहा कि यह रवय गलत है संसदिये कारे मंत्री ने कहा कि हम इसका खंडन करते हैं उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस पार्टी और रहूल गांदी दिन भर ज्याती ज्याती करते हैं लेकिन अगर किसी ने उनसे ज्याती पूछ ली तो देखे कैसे करते हैं रिजीजु ने कहा कि कॉंग्रेस ने हमीशा देश को तोड़ने का काम किया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने देश की सेना का मनोबल गिराया है कॉंग्रेस देश में हिंसा और अराज़कता भड़कानी की कोशिश कर रही है कॉंग्रेस देश को कमजोर करने का काम कर रही है हम लोग rules and regulation के साथ जाएंगे इस दोरान विपक्ष के सदस्य उने we want cost senses लिखे poster भी लहराए बॉलिवूड actress और BJP sunset कंगना रनौत ने कॉंगर्स अध्यक्षिर राहूल गांदी पर हमला बोला कंगना रनौत ने मीडिया में कहा कि राहूल गांदी drugs consumption करते हैं जैसे वो संसद में आते हैं उनका drug test होना चाहिए वहीं भाश्पा नेता संबित पात्रा ने राहूल के दिये गए बयान पर ये दावा किया कि कॉंगर्स की सरकार में हलवा सेरेमनी में अधिकारियों की जाती पूछी गई राहूल गांदी प्रशासनिक अधिकारियों जजो और पत्रेकारों की जाती पूछते हैं राहूल सैनिकों की जाती पूछते हैं तो उन्हें मिर्ची लग जाती है जाती को लेकर क्या है विवाद? जनगर्णा को हम यहाँ पास करके रहेंगे इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट सेक्षिन पर जुरूर बताएं पाकि देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहेए Capital TV